दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana में चुनाव है, विधानसभा का चुनाव, यानी कि haryana के अंदर अगला शासक कौन, haryana में अगली सरकार किसकी, इसको लेकर के haryana की जनता 5 अक्टूबर को अपने मताधिकार का प्रयोग करेगी। 8 अक्टूबर को पता चल जाएगा कि haryana के अंदर किसकी हवा चलती है और किसकी हवा निकलती है, क्योंकि चुनाव हवा का खेल होता है। जिसकी हवा चलती है वो सत्ता में आता है और जिसकी हवा निकल जाती है वो सत्ता से दूर हो जाता है। दस साल से haryana में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, दस साल से कांग्रेस विपक्ष में है और 20 साल से इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी haryana की सत्ता या विपक्ष की मेन स्ट्रीम के नज़दीक आने की कवायद में है, जुगत में है और जुगाड़ में है कि किस प्रकार से सत्ता के नज़दीक पहुंचा जाए। अगर माने तो ये चुनाव जो होने जा रहा है, haryana विधानसभा का चुनाव, जहां ये भारतीय जनता पार्टी के लिए अग्नि परीक्षा होगा, वहीं बड़ा चैलेंज होगा कांग्रेस के लिए। इंडियन नेशनल लोकदल जिसने कि बहुजन समाज पार्टी से समझौता करके चुनाव मैदान में है, वो भी ये देख रही है कि दोनों पार्टियों की पूरी लिस्टें सामने आएं तो उसके बाद फिर कुछ मजबूत प्रत्याशी उनके पास और आ जाएं। इस वीडियो में मैं आपके साथ हूं कि क्या haryana के अंदर भारतीय जनता पार्टी के जो बागी हैं या फिर जो उदासीन हैं, चुनाव के अंदर एक तो वो नेता होते हैं जिनको पार्टी का टिकट मिलता है जो चुनाव मैदान में होते हैं, दूसरे वो होते हैं जिनको टिकट नहीं मिलता, वो बागी हो जाते हैं और वो निर्दलीय तौर पर चुनाव मैदान में होते हैं, और इसके बाद तीसरे वो होते हैं जो चुनाव मैदान में तो उतरते नहीं, टिकट उनको मिलता नहीं, लेकिन वो उदासीन रहते हैं। वो उदासीन हो करके एक तरह से नेपथ्य में चले जाते हैं। ना वो पार्टी के लिए काम करते हैं, ना वो पार्टी के लिए कहीं भी किसी प्रकार का संदेश छोड़ते हैं, और अगर ये कहें तो वो चुप रह करके ये देखते हैं कि आखिर होगा क्या। और मैं आपको यही बताने जा रहा हूं कि क्या भारतीय जनता पार्टी के बागी और उदासीन लोग अब की बार खेल खराब कर देंगे। वो भारतीय जनता पार्टी जो 2024 के लोकसभा चुनाव में haryana में 10 से 5 सीटों पर आ गई, यानी कि जिसने 5 सीटों का, 5 लोकसभा की सीटों का नुकसान कर लिया, क्या वो विधानसभा के अंदर कोई करिश्मा कर पाएगी या फिर haryana के अंदर भी विधानसभा में भी वैसा ही होगा जैसा लोकसभा में हुआ। यानी कि लोकसभा के अंदर अगर भारतीय जनता पार्टी 10 से 5 पे आ गई तो फिर विधानसभा में 41 से कितना नीचे आ सकती है या ऊपर जा सकती है, ये तय करेगा आने वाले दिनों में। 12 तारीख तक नामांकन का दौर चलना है।
आज फरीदाबाद के अंदर विपुल गोयल जो फरीदाबाद 89 के कैंडिडेट हैं और राजेश नागर जो फरीदाबाद 90 के कैंडिडेट हैं तिगांव से, दोनों ने अपना नामांकन किया। पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान के केंद्रीय बिजली मंत्री मनोहर लाल खट्टर और फरीदाबाद के सांसद कृष्णपाल गुर्जर, केंद्रीय राज्य मंत्री हैं वे भी, वे दोनों पहुंचे हुए थे दोनों का नामांकन कराने के लिए। 12 तारीख तक नामांकन का दौर चलेगा और 12 तारीख तक ही चलता रहेगा बागियों वाला दौर। आज भारतीय जनता पार्टी के और भी कई नेता बागी हुए, बागी कांग्रेस में भी हो रहे हैं, लेकिन जितनी बड़ी संख्या में अगर मैं ये कहूँ कि हजारों की संख्या में भारतीय जनता पार्टी को छोड़ चुके हैं लोग, तो फिर कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। ऐसे नेताओं की बड़ी संख्या है जो धड़ाधड़ धड़ाधड़ भारतीय जनता पार्टी छोड़ रहे हैं। कल मैं सोशल मीडिया पर देख रहा था कि पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल करनाल गए हुए थे, करनाल की मेयर रेणुबाला को मनाने के लिए। इससे पहले नायब सिंह सैनी गए हुए थे करणदेव कंबोज को मनाने के लिए। नेताओं को दिल्ली बुलाया जा रहा है मनाने के लिए। नेता अपने कार्यकर्ताओं और जो नेता हैं, जो उनके कैंडिडेट टिकटार्थी थे, उनके घरों में, उनके दरबार में जा रहे हैं उनको मनाने के लिए। लेकिन कितनी बात बनेगी, कितने बागी होंगे? आप गुरुग्राम में देखें तो गुरुग्राम में नवीन गोयल बागी हैं। सोहना में जाएं तो संजय ठाकुर जो आजकल मंत्री हैं सरकार के अंदर, वो बागी होने की तरफ अग्रसर हैं। अगर आप रेवाड़ी में जाएं तो वहाँ कितने बागी होंगे पता नहीं। अगर आप बादशाहपुर में देखें तो भले ही कोई कैंडिडेट तो सामने ना आए, लेकिन उदासीनता दिखनी शुरू हो गई है। अगर आप पलवल ज़िले में आ जाएं तो एक ही टिकट हुआ है अभी गौरव गौतम का, लेकिन पलवल के अंदर कई नेता उदासीन हैं। बागी तो कोई नहीं हुआ, किसी ने पार्टी तो नहीं छोड़ी, लेकिन उदासीन नेताओं की संख्या भी कम नहीं है, जो कि अभी पूरी तरह से अगर दूरी नहीं भी बनाए हुए तो कुछ ना कुछ डिस्टेंस ज़रूर मेंटेन किए हुए हैं। अगर पार्टी कैंडिडेट इस दूरी को मापने में, इस दूरी को नापने में, इस दूरी को पाटने में, यानी कि अगर ये तय नहीं कर पाएंगे कि कितनी दूरी है और फिर कैसा पटाव किया जाए, अगर इस दूरी को पाटने में सफल नहीं हुए तो फिर समस्या होगी। अभी पलवल ज़िले के अंदर एक ही टिकट हुआ है। अगर मैं फरीदाबाद की आपसे बात करूं तो फरीदाबाद के अंदर भारतीय जनता पार्टी अपने चार कैंडिडेट उतार चुकी है। राजेश नागर का नाम आ चुका है फरीदाबाद के अंदर, पृथला में टेकचंद शर्मा का नाम आ चुका है। इसके बाद में आप देखें तो मूलचंद शर्मा का नाम आ चुका है और विपुल गोयल का आ चुका है। हालांकि राजेश नागर, विपुल गोयल और मूलचंद शर्मा के सामने तो कोई बागी तेवर वाले नेता सामने नहीं आए, लेकिन उदासीनता यहाँ भी बरकरार है। जो उदासीनता बरते हुए हैं, जो पार्टी के प्रचार कार्यक्रम से दूरी बनाए हुए हैं, उन नेताओं की संख्या यहाँ भी कम नहीं है। लेकिन अगर पृथला विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो टेकचंद शर्मा के खिलाफ जो कैंडिडेट घोषित हुए हैं भारतीय जनता पार्टी के, आप देखें तो नैनपाल रावत, हालांकि नैनपाल रावत को मैं भाजपा नेता नहीं मानता, नैनपाल रावत निर्दलीय विधायक थे, निर्दलीय विधायक होकर के अभी तक वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल भी नहीं हुए थे और निर्दलीय विधायक किसी दल का हो नहीं सकता। अभी haryana की विधानसभा भंग हुई नहीं, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि नैनपाल रावत को मैं किसी पार्टी का, भाजपा का नेता नहीं मानता। लेकिन क्योंकि नैनपाल रावत खुद लगातार कहते हैं कि उनकी रगों के अंदर, उनके खून में भाजपा रची बसी है, और नैनपाल रावत ऐलान कर चुके हैं निर्दलीय चुनाव लड़ने का। कृष्णपाल गुर्जर जिनको अपना हनुमान कहते थे, दीपक डागर, वो ऐलान कर चुके हैं चुनाव लड़ने का। एक और नेता है सुखबीर मलेरना, वो ऐलान कर चुके हैं, हालांकि लगता नहीं है कि मुझे वो चुनाव लड़ेंगे। नैनपाल रावत और दीपक डागर का तय है। कुलवीर देशवाल, इसके साथ साथ कितने ही नाम हैं पृथला विधानसभा में। अभी तो भारतीय जनता पार्टी की तेईस कैंडिडेट की सूची और आनी है। वो सूची आने के बाद क्या होगा, हथीन में कितने बागी या उदासीन होंगे, होडल में क्या होगा, एनआईटी में क्या होगा, बड़खल में क्या होगा, ये तमाम वो सीटें हैं। भारतीय जनता पार्टी में बागी बगावत करने वाले, यानी कि बागी होकर के जो पार्टी छोड़ने वाले, हर एक विधानसभा क्षेत्र में आपको अमूमन लोग मिलेंगे। और अगर मैं आपसे बात करूं तो उदासीन करने वालों की तो कोई गिनती नहीं, कोई संख्या नहीं कि वो कितने भी हो सकते हैं। अब वो दौर शुरू हो गया जब चुनावी सर्वे होंगे। मैं कल टाइम्स नाउ का देख रहा था एक सर्वे। हालांकि इन सर्वे जो पार्टी के हुए करते हैं, ओपिनियन पोल जो हुआ करती हैं, इनका क्या पैमाना है, किस लिहाज से होती हैं, और ओपिनियन का, सर्वे का और उसके बाद में एग्जिट पोल का क्या हश्र होता है। अभी तीन महीने पहले चार जून को पूरे देश के अंदर लोकसभा चुनाव जो हुआ था उसकी गिनती हुई। चुनाव परिणाम जब सामने शुरू आने हुए सुबह से ही, तो धड़ाधड़ जिस स्पीड से वो जो एग्जिट पोल के नतीजे थे वो गिरे, जिस प्रकार औंधे मुंह वो नतीजे गिरे, उसके बाद लगता नहीं है कि एग्जिट पोल या ओपिनियन पोल ये लोगों पर कोई असर करेंगे। हालांकि ओपिनियन पोल तो अब भी कह रहा है कि पैंतीस परसेंट वोट मिल रहे हैं भारतीय जनता पार्टी को, और ओपिनियन पोल की माने तो बत्तीस परसेंट वोट मिलने का अनुमान लगाया गया है कांग्रेस पार्टी के लिए। लेकिन जिस प्रकार की haryana की राजनीतिक हवाएं कह रही हैं वो कुछ और संदेश दे रही हैं। haryana की राजनीतिक हवाएं जो बता रही हैं वो कुछ और, उसका अगर देखें, उसको आप गहनता से मापें तो haryana में जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी की जो दस साल की एंटी इनकम्बेंसी लोगों के सामने आ रही है, जिस प्रकार से कार्यकर्ता छोड़ छोड़ करके जा रहे हैं, उससे लगता है कि ये एंटी इनकम्बेंसी कहीं चुनाव आते आते ज़्यादा बड़ा ब्लंडर ना कर दें। विधानसभा चुनाव के लिए बारह तारीख को नामांकन का कार्य पूरा हो जाएगा। उसके बाद में बगावत अदावत ये वाली बातें धीरे धीरे थम जाएंगी। सोलह तारीख के बाद में ये चुनाव प्रचार पूरे शबाब पर होगा और उसके बाद तय होना शुरू होगा धीरे धीरे कौन किसके हक में जा रहा है। प्रधानमंत्री से लेकर के और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ तक की रैलियां होंगी। इधर कांग्रेस में भूपेंद्र सिंह हुड्डा तो स्टार प्रचारक होंगे ही, कुमारी सैलजा और रणदीप सुरजेवाला भी अपना जलवा दिखाएंगे। राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे की भी रैलियां होंगी। आम आदमी पार्टी का गठबंधन कांग्रेस से होता है या नहीं, ये शायद आज शाम तक तय हो जाएगा।
इनेलो और बसपा के पास कैसे कोई करिश्माई कैंडिडेट पहुंच सकते हैं, क्योंकि अभय सिंह चौटाला भी लगातार दावा कर रहे हैं कि वो अब की बार किंग मेकर होंगे। ये तमाम बातों को लेकर के चुनाव तय होगा कि चुनाव कौन सी दिशा लेता है। भाजपा की एंटी इनकम्बेंसी कितना ज़्यादा हो सकती है, कांग्रेस के पक्ष में लोगों का रुझान कितना हो सकता है, इंडियन नेशनल लोकदल कितना डैमेज कंट्रोल कर पाएगा कि उनकी तरफ लोग ज़्यादा आएँ, इनेलो और बसपा गठबंधन, इस सब के बाद तय होगा कि चुनाव किस दिशा में जाएगा, चुनाव की दिशा क्या होगी, चुनाव किस प्रकार का चलेगा, अभी कितने पार्टियों में दागी बागी और अदावती होंगे, इन सब पर नज़र हम भी रखेंगे और पूरे चुनाव में आपको लगातार बताएंगे कि haryana के अंदर क्या हो सकता है, किसकी सरकार बन सकती है, किसकी हवा चल सकती है, किसकी हवा निकल सकती है। कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं और इस प्रकार के वीडियोस अपडेट्स के लिए हमारे साथ लगातार जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।